जब आपने हर चीज में कल तो बड़े नारे बुलवा लिए किसे ने किया किसे ने किया किसे ने किया आज पती जून है साथ बहुत लोगों को जानकारी भी ने कि पती जून क्या है अगल वगल में पूछरा करता है पती जून की वो राख देश के आसमा को कुछल दिया गया था भारत में लोगतंत्रा समिधान के पन्नों से पैदा नहीं हुआ है भारत में लोगतंत्रा सद्यों से हमारी आत्मा इस आत्मा को कुछल दिया गया था देश के मिडिया को दबोश दिया गया था देश के महापुरुशों को जेल के सलाकों के पेशे बंतर दिया गया था पुरे हंदुतान को जेल ठाना बना दिया गया था और सिर्फ किसी की सब्ता चली नजाए इसलिए गया नाएक पालिता का जज्जमेंट था नाएक पालिता का नादर कैसे होता है उसका वो जीता जाता हुदार आज पती जून को हम लोग संद्र के प्रतिव फिस से एक बार अपना समर्पन अपना संकल उसको और ताकत के साथ हमने समर्पित करना हुगा समिधान की बाते बताना और समिधान को कुचलने के पाप करना इस चीजों को कोई भूल नहीं सकता है और उस समय जो जो भी इस पाप के भागिदार से यह दास कभी मिटने वाला नहीं जाए अर इस दास को बार मार्श बनर करना का भी ज़रुरत है ताकि देश में फिर कैसे किसको यह ऐसा पैदाना हो जिसको इस पाप के राख्य बर जाने की इच्छा हो जाए इस लिए याद करना ज़रुए यह प्रणा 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 के महत्व क्या है कि समझाने के लिए भी लोग तंत्रप गिश्पगार्द प्रहार वादा इस मरण कराना जरूरी होता है कि किसी को बुरा भला कहने के लिए नहीं होता है और इसलिए उन संपक्षों की पूरी के लिए उस समय जबकि मेडिया प्रताले लग चुके थे हर कोई लगता हो था कि आज शाम को पुलिस आएगी पकड़ लेगी ऐसे बाता बरन में है कि मेरे देश के नागरीकों की सामर्थ देखी इनका ताकत देखी जाती पन संप्रदाय सब से उपर उठकर करके देश ने उस समय चुनाओं में नतिज़ा दिया था और लोग तंतर के लिए वोट किया था और लोग तंतर को पुनप्रस्था भी किया था ये मेरे देश के मद्दाताओं की सामर्थ दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है ये हमें नीचे दिये कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथी इस वीडियो को लाइक करें जिससे हमें और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा